जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। और आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही धमाकेदार, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसी क्रीम के बारे में जिसकी बहुत ज्यादा हाइप आपने social media पे भी देखी हुई है। ऑब्वियसली मैंने भी इसके बारे में काफी सारी चीजें आपको बताई हुई है, लेकिन आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है क्योंकि आज मैं बताने वाली हूँ आपको nine benefits of glycolic six cream. आपने अक्सर कई सारी वीडियो में इसकी तारीफ सुनी होगी, बिल्कुल ये क्रीम बहुत अच्छा काम करती है, लेकिन कुछ ऐसे बेनिफिट्स है जिससे आप आज भी अनजाने, आपको नहीं पता कि किन किन चीज़ों में आप इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत लॉन्ग वीडियो नहीं है लेकिन एक एक मिनट कीमती होने वाला है। साथ ही साथ अगर चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि हेल्थ और skin से रिलेटेड वीडियो आपको इसी चैनल पे मिलती है। और Instagram पे हमारी 1.3 मिलियन फैमिली हो गई है, आप चाहे तो मुझे वहां भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों ग्लाइको 6% क्रीम के बारे में आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, इवन मैंने भी एक वीडियो शेयर की हुई है जिसमें मैंने इसके बारे में डिटेल में बताया है कि क्या-क्या काम करती है, तो वो चीज़ें मैं बार-बार रिपीट नहीं करूंगी, बट ये जो वीडियो होने वाली है इसमें मैं उसके बेनिफिट्स बताने वाली हूँ, ऐसे बेनिफिट्स जो शायद आपने पहले कभी ना सुने हो। तो सबसे पहला बेनिफिट है उसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों सबसे पहला बेनिफिट जो होने वाला है वो होने वाला है एक्सफोलिएशन। आपने अक्सर सुना होगा
कि ऊपरी परत को एक्सफोलिएट करके अंदर से अच्छी skin को बाहर लेकर आती है और ए एच ए यानी अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड का काम ही होता है डेड skin लेयर को हटाकर न्यू skin को बाहर लेकर आना। तो एक्सफोलिएशन के मामले में मैं कभी भी, देखिए दोस्तों, मैं स्क्रबिंग की बहुत बड़ी फ़ैन नहीं हूँ, मैं मना करती हूँ स्क्रबिंग करने के लिए, लेकिन अगर एक्सफोलिएशन की बात आती है डेफिनेटली ज़रूर करनी चाहिए।
इससे हमारी skin रिजुविनेट रहती है और जो भी एक्स्ट्रा डेड लेयर हमारी skin के ऊपर होती है जिसकी वजह से हमारी skin डल दिख रही होती है, या फिर हम कहते हैं कि वो वाली चमक अब पहले जैसी नहीं रही, तो उसके लिए एक्सफोलिएशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो अगर आप एक्सफोलिएट करते हैं अपनी skin को तो बहुत ज़्यादा एक शाइन और अच्छी skin आपको अपनी दिखाई देने लगती है, जिससे पहले से डलनेस जो होती है उससे काफ़ी बेहतर नज़र आती है। जो दूसरा बेनिफिट है ग्लाइको 6% क्रीम का वो है skin ब्राइटनिंग। आपको सुन के थोड़ा सा अजीब लगेगा कि यार ऐसे कैसे पॉसिबल है कि इस क्रीम से ब्राइटनिंग कैसे हो रही है। मैं बताती हूँ, जब हम एक्सफोलिएशन करते हैं तो ऑफ कोर्स ऊपर की जितनी भी डेड लेयर है skin की वो हट जाती है, तो अचानक आपको ऐसा फील होता है और वाकई में ऐसा होता भी है कि आपकी skin का टेक्सचर इंप्रूव होता है, जिसकी वजह से आपको लगता है कि skin ब्राइट हो रही है और लगने जैसी बात नहीं है, वाकई में skin टेक्सचर में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आती है और skin के कलर में भी काफ़ी फर्क पड़ता है।
तीसरा बेनिफिट है ग्लाइको 6% क्रीम का, वो है एक्नी treatment. आप सुन के शायद थोड़ा सा लगेगा कि एक्नी treatment कैसे इसका बेनिफिट हो सकता है, ये तो BHA का काम है, यानी बीटा हाइड्रोक्सी एसिड का काम होता है। बिल्कुल सैलिसिलिक एसिड ही दिया जाता है एक्ने treatment के लिए, लेकिन कई जगह पे बहुत सारे डर्मेटोलॉजिस्ट एक्ने treatment के लिए AHA भी प्रेफर करते हैं, इसलिए ग्लाइको 6% क्रीम को कई बार एक्ने के लिए भी यूज किया जाता है। बट मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि अभी आपके चेहरे पे पिंपल है तो जल्दी से ग्लाइको 6 क्रीम यूज कर लीजिए, बिल्कुल भी नहीं। जब तक आपके डर्मेटोलॉजिस्ट आपको प्रिस्क्रिप्शन पर लिखकर नहीं देते हैं या आपको हिदायत के साथ नहीं बताते हैं कि ये क्रीम आपको पिंपल पे यूज करनी है, तब तक प्लीज आप इसको पिंपल पे यूज ना करें, क्योंकि जो भी डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, कॉस्मेटोलॉजिस्ट है, वो पहले आपका चेकअप करते हैं, आपकी skin का अच्छे से एग्जामिन करते हैं, उसके बाद ही वो इस निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि कौन सी क्रीम आपकी skin के लिए बेहतर रहेगी। तो इस चीज़ का प्लीज़ आप सभी ख्याल रखिएगा। चौथा बेनिफिट है इस क्रीम का, वो है एंटी एजिंग बेनिफिट्स। जी हाँ, अगर आपको फाइन लाइंस आ रही हैं, आपकी स्माइल लाइन बढ़ती जा रही है, स्पॉट लाइन बढ़ती जा रही है, तो आप ग्लाइको 6% का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया, ये एक्सफोलिएट करती है skin को। कि अगर आपको लगता है कि डेड skin लेयर्स के साथ-साथ आपकी लाइंस भी बढ़ती जा रही हैं, तो उसमें भी ये काफ़ी कमी करती है और धीरे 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 आपको ऐसा महसूस होता है कि जो फाइन लाइंस है वो आसानी से घटती चली जा रही हैं। और मैं ये तो नहीं कह रही कि बिल्कुल ही आपकी skin वो 13-14 साल वाली हो जाएगी, ऐसा कोई भी करिश्मा नहीं होने वाला है, लेकिन आप विजिबल चेंजेस अपनी skin में देख पाएंगे। जो पांचवा बेनिफिट है इस क्रीम का, वो है skin टेक्सचर इंप्रूवमेंट। मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि अगर आपको अपना skin टेक्सचर इंप्रूव करना है, आपको लग रहा है कि आपकी skin पहले ज़्यादा ब्राइट थी और अब थोड़ी सी डल हो गई है, वो वाली शाइन या वो वाला एक गोरापन जो था आपकी skin पे वो धीरे-धीरे ख़त्म हो रहा है, उसके लिए आप इस क्रीम को इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसका भी एक तरीका होता है जो मैं वीडियो के एंड में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ऑफ कोर्स अगर skin टेक्सचर आपको इम्प्रूव करना है तो ये क्रीम आपके बहुत काम आती है और डर्मेटोलॉजिस्ट भी कई बार इस क्रीम को बताते हैं कि आप इसको यूज कर सकते हैं। छठा बेनिफिट यानी सिक्स्थ बेनिफिट है इस क्रीम का, वो है केराटोसिस पाइलरिस। आपने कई बार इसको सुना भी होगा इस वर्ड को। अगर आसान भाषा में बताऊं तो स्ट्रॉबेरी लेग्स या स्ट्रॉबेरी आर्म्स। आपने कई बार देखा होगा कि दाने दाने जैसी skin हो जाती है कई बार हमारे लेग्स पे और हमारे आर्म्स पे भी। तो हम धीरे धीरे उसको या तो वैक्सिंग करके हटाने की कोशिश करते हैं या फिर हम कोई और नुस्खा लगाकर उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं। इतना कुछ नहीं करना होता है, पहले इसका रीजन जानिए। ये फॉलिकुलर प्लगिंग ऑफ केराटिन की वजह से होता है, जिसकी वजह से आपको skin पे काले काले से निशान या अजीब से, से दाने से दिखाई देते हैं। आप इनको जितना स्क्रब करेंगे उतना ही ये बढ़ते हैं, क्योंकि जो प्रॉब्लम है वो अंदर है, बाहर नहीं है।
तो आपको GA6% cream apply करने पर काफ़ी हद तक इस प्रॉब्लम में आराम आता है। बट अगेन आप एक बार डॉक्टर की सलाह ले लें, उसके बाद ही इसको इस प्रॉब्लम के लिए अप्लाई करें। सातवां बेनिफिट है इस क्रीम का, वो है टैन रिमूवल। आपने अक्सर देखा होगा कि गर्मियों में हमारी skin दो कलर की हो जाती है, जहां तक कपड़े ढके रहते हैं वहां तक ओके, और जहां तक skin सूरज की रोशनी में दिखाई दे रही है वहां से skin जो है थोड़ी सी डार्क नजर आती है। तो आपको सिंपल एक चीज करनी है, अगर आप टैन रिमूवल के लिए GA6% cream use करना चाहें तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं। इससे भी काफी हद तक आपकी टैनिंग रिमूव हो जाती है। और अगर आपके पैरों में, हाथों में इस तरह की कोई समस्या है, फेस पे भी है, तो उसमें भी आपको काफी आराम मिलता है, क्योंकि ये ऊपर की लेयर हटा के नई skin को बाहर लेकर आती है। आठवां बेनिफिट है इस क्रीम का, वो है अकेंथोसिस नाइग्रिकन के लिए। आपने ये वर्ड मुझसे कई बार सुना होगा कि होता क्या है दोस्तों, कई बार हमारी गर्दन, कोहनियां, घुटने या इस तरीके के निशान टखनों के आसपास दिखाई देते, और आपने कई बार मुझे ये बोलते हुए सुना है कि प्लीज इस पर नींबू या बेकिंग सोडा मत रगड़िए। क्यों? क्योंकि ये ऊपर का मेल नहीं है, आपको कोई ऐसी कीचड़ नहीं लगी है जो साबुन से धो लेंगे आप, ये आपकी skin ऐसी हो गई है जिसको आपको प्रॉपर treatment की देने की जरूरत है। अगर आप नहीं देंगे तो और वर्स्ट कंडीशन में चले जाएंगे। ऐसे में होता क्या है दोस्तों, सबसे पहले तो आप अपना ब्लड चेकअप जरूर करा लीजिए, ब्लड टेस्ट कराने बहुत जरूरी होते हैं। अपना सीबीसी और डायबिटीज चेक करवा लें, क्योंकि कई बार कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की वजह से या फिर डायबिटिक होने की वजह से भी हमारी skin ऐसी होती है, या थायराइड या पीसीओडी की वजह से अचानक से अगर आपका वजन बढ़ना शुरू हुआ है तो भी आपकी skin ऐसी दिखने लगती है। तो इसका जब भी treatment करते हैं तो हमारे पास पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री होना बहुत ज़रूरी होता है। तो मैं हमेशा एक चीज़ कहती हूँ कि तुरंत से कोई भी चीज़ यूज़ करने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ये treatment कराएं। ये हो सकता है कि बीमारी बाहर ना हो, अंदर हो, और पहले आप अंदरूनी इलाज कराएं, उसके बाद बाहर से आप अपने आप ही ठीक हो जाए। तो हमेशा अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही इस तरह की सिचुएशन में ये क्रीम्स का इस्तेमाल करें। And last but not the least, ninth benefit of GA6% cream, इसको आप केमिकल पीलिंग के लिए यूज कर सकते हैं। जी हाँ, जब डर्मेटोलॉजिस्ट या कॉस्मेटोलॉजिस्ट कभी भी केमिकल पील्स वगैरह करते तो उससे पहले ये क्रीम अप्लाई करने की सलाह दी जाती है। बट मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आप घर पर केमिकल पील्स करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि एक अनुभवी चिकित्सक सारी कंडीशंस देखने के बाद ही आपको कोई सजेशन देते हैं कि आपको ये कराना चाहिए या ये कराना चाहिए। तो ये सारी के सारे जो बेनिफिट्स है ये आपको देती है GA6% cream. एक Disclaimer मैं आप सभी को देना चाहूंगी कि इस क्रीम को यूज करने से पहले इसके अच्छे तरीके से जान लीजिए कि, कि क्रीम किन किन कंडीशंस में यूज करनी चाहिए, किन कंडीशंस में यूज नहीं करनी चाहिए। जैसे कि एक कंप्लीट वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे पोस्ट की हुई है GA6% cream के बारे में, प्लीज उसको देख लीजिएगा अगर आप थोड़ा भी मन बना रहे हैं इस क्रीम को बाय करने का या अप्लाई करने का।
उसमें सारी ही डिटेल्स दी गई हैं, कौन सा एज ग्रुप यूज कर सकता है, कब यूज नहीं करना है, किस तरह से यूज करना है, हफ्ते में कितनी बार यूज करना है, ईच एंड एवरीथिंग मैंने सारी की सारी चीजें उसमें डिस्क्राइब की हुई हैं। तो प्लीज मैं अगेन आपसे निवेदन कर रही हूँ कि उस वीडियो को देख लीजिएगा, क्योंकि अगेन वही बातें मैं इस वीडियो में दोहराऊं उसका कोई औचित्य नहीं बनता। तो आप एक बार वो वीडियो अच्छे से गो थ्रू कर लें, उसके बाद अगर आप चाहें तो इस क्रीम को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था मेरा कंप्लीट वीडियो 9 बेनिफिट, और इसको मैंने बहुत ही शॉर्ट करके बनाने की कोशिश की है। मैं नहीं चाहती थी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। अगर रही हो तो एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर जाइएगा। जिसका कमेंट सबसे अच्छा होगा उसको मेरी तरफ से मिलेगा एक बहुत ही प्यारा सा गिव अवे, जिसकी अनाउंसमेंट मैं करूंगी अपने Instagram पेज पे, अपनी स्टोरी पे। तो आप जब भी देखना चाहें प्लीज़ वहां जाके उसको ज़रूर देखिएगा। और वीडियो बहुत अच्छी लगी हो तो फैमिली फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर कर दीजिए। मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। Be Healthy, Be Holistic. जय हिंद।